नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। महंगाई यानी कि जीवन जीने की लागत पिछले तीन महीने से लगातार आरबीआई द्वारा निर्धारित 6 प्रतिशत की सहनशील सीमा से ऊपर बनी हुई है। सहनशील सीमा यानी कि यह जो दर है वह अर्थव्यवस्था के लिए नुकसानदेह बताई जाती है और सरकारी आंकड़े बता रहे हैं कि मार्च की जो दर है खुदरा महंगाई दर, वह 6.95 प्रतिशत पर पहुंच गई है। तो इसी पर बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ हैं वरिष्ठ आर्थिक पत्रकार औनिंदो चक्रवर्ती। तो सर, जो मैंने बातें कही वो बहुत तकनीकी किस्म की बातें थी, आप इसे थोड़ा तोड़कर बताइए कि आखिरकार इन बातों का, इन आंकड़ों का आम आदमी के लिए, महंगाई के लिए क्या मतलब है?
देखिए, सबसे पहले अजय ये बात है कि जब भी महंगाई दर बढ़ती है तो दर से हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। हमें फर्क पड़ता है कि दुकान में जो चीजें हम खरीदते थे पहले वो अब कितने की आ रही है। अगर एक नींबू खरीदने जा रहे हैं आप तो दस रुपए देना पड़ रहा है, पंद्रह रुपए देना पड़ता है, तब आपको लगता है बाप रे बाप ये कितना ज्यादा हम दे रहे हैं। बहुत टाइम पे ऐसा होता है कि कुछ चीजें होते हैं, शायद आप महीने में तीन किलो लेते हैं, लेकिन उसका दाम अगर बढ़ गया तो आपके दिमाग में लगता है कि बाप रे बहुत ज्यादा बढ़ गया। तो आर्थिक महंगाई दर क्या है, यानी दर से फर्क नहीं पड़ता है। हमारे हमारे दिमाग में कुछ उचित दामें हैं और वो दाम जब बढ़ जाता है बहुत ज्यादा तो तब हमें लगता है कि हम इसे अपना घर चला नहीं पाएंगे, गृहस्थी चला नहीं पाएंगे। ये एक आम जो परिवार है उनका रिएक्शन उसी तरीके से होता है। और चाहे सरकार महंगाई दर मार्च में इतना हुआ ये बोले, आप जानते हैं कि पिछले कुछ महीनों से खाने की चीजों के दाम बहुत बढ़ रहे हैं और सबसे ज्यादा जो है जो हम खाना बनाते हैं कुकिंग ऑयल है ना, सन आप सनफ्लावर ऑयल यूज करते हैं घर में, किसी ने बोलते हैं कि ये स्वास्थ्य के लिए अच्छा है, सनफ्लावर ऑयल यूज कीजिए, तो उसका दाम बढ़ रहा है। बहुत सारी चीजों के दाम बढ़ रहे हैं, जैसे आप आलू प्याज भी लेंगे तो वो सस्ता नहीं है, बहुत सारे सब्जियां बहुत महंगे हो रहे हैं, फिर कुछ दिनों बाद वो कम होता है, ये ऊपर नीचे रहता है। लेकिन अगर आपको लगता है कि जैसे कल हमारे ड्राइवर साहब बोल रहे थे कि दो तीन महीने पहले हम महीने का राशन लेने जाते थे दुकान में, जैसे बिग बाजार टाइप का हुआ तो साढ़े चार हजार में हो जाता था, वही अब छह हजार लग रहा है। तो आप देखिए कि उनके उनका जो हाथ में जो पैसा आता है डेढ़ हजार रुपया एक्स्ट्रा चला गया, तो आप सोचिए क्या हाल है। पेट्रोल पे इतना ज्यादा खर्चा होता है, आने जाने का खर्चा वो भी बढ़ रहा है, तो इससे लोगों को लगता है कि बहुत सारा हमारा खर्चा बढ़ रहा है, चाहे वो खर्चा कुल उनका जो खर्च है उसका सबसे ज्यादा प्रोपोर्शन हो या ना हो, है ना। तो ये महंगाई दर का एक इम्पैक्ट रहता है। जो आपने कहा है कि सहनशीलता जो कहा जाता है, एक एक रेंज बांध दिया सरकार ने और कहा है कि आरबीआई को कि महंगाई दर दो प्रतिशत से लेके छह प्रतिशत के अंदर होना चाहिए।
उससे ऊपर नीचे नहीं होना चाहिए। माना जाता है कि बहुत कम महंगाई दर अगर हुआ तो क्या होता है कि लोगों को इन्वेस्ट करने या कुछ बिजनेस करने का कोई इंसेंटिव नहीं रहता, वो करना नहीं चाहते। क्योंकि अगर आप देखिए कि एक साल आपने बनाया, कुछ सामान बेचा, आपको दस हजार रुपए मिले, अगले साल अगर दो परसेंट से नीचे महंगाई दर बढ़े तो आपके हाथ में आएगा कितना, एक परसेंट बढ़ेगा, है ना। दस हजार पे एक परसेंट है सौ रुपए, तो आपका दस सौ रुपए एक्स्ट्रा आमदनी होगा। तो आपको लगेगा कि मेरा बिजनेस ठीक से काम नहीं कर रहा है, ये बिजनेस छोड़ दो, ठीक है। आप ये नहीं देखते कि आपका खर्चा भी नहीं, उसी रेट से बढ़ रहा है। तो जब inflation बहुत कम होता है तब इन्वेस्टमेंट या बिजनेस या एंटरप्रेन्योर जो है, उन कारोबार जो करते हैं उनके लिए प्रॉब्लम होता है, वो नहीं करना चाहते क्योंकि उनको लगता है कि हमारी आमदनी बढ़ नहीं रही। जैसे अगर इंटरेस्ट रेट बहुत, जैसे अगर inflation बहुत कम हो, महंगाई दर बहुत कम बढ़े, लेकिन आपका ऑफिस में सिर्फ दो परसेंट इंक्रीमेंट हो, तो आपको लगेगा यार इस बार तो कोई इंक्रीमेंट हुआ ही नहीं। आप ये थोड़ी ना देखते कि महंगाई दर सिर्फ एक परसेंट बढ़ा, तो इससे आपको लगता है ठीक है, क्या फायदा ज्यादा काम करने का, मैं चुपचाप जो आता हूँ करूंगा, घर जाऊंगा ऑफिस में, इधर तो कोई मेरा सैलरी बढ़ेगा ही नहीं। तो महंगाई दर बहुत नीचे हो तो भी प्रॉब्लम है, बहुत ज्यादा बढ़ेगा तो भी प्रॉब्लम है। लेकिन अल्टीमेटली महंगाई दर का इंपैक्ट तभी होता है अगर इनकम लेवल उससे कम बढ़ रहा हो या इंटरेस्ट रेट उससे कम हो। आज की डेट पे आप किसी फिक्स्ड डिपॉजिट में पैसे रखेंगे तो आपको ज्यादा से ज्यादा साढ़े पांच छह परसेंट मिलेगा, है ना, रिटर्न। लेकिन अगर महंगाई दर सात परसेंट है, इसका मतलब है कि आपका रिटर्न नेगेटिव है। क्यों? क्योंकि आज जो आपने हजार रुपए बैंक में रखे, वो एक साल बाद आपको एक हजार सत्तर रुपए चाहिए होगा इसका खर्च करने के लिए, ठीक है। अगर ये आपको खर्च का पैसा नहीं मिला तो आप, आप कहेंगे कि देखिए मेरा कोई फायदा नहीं हुआ। जो चीज आज हजार रुपए, कल सॉरी एक साल पहले हजार रुपए में मिल रहा था, आज उसके लिए एक हजार सात सत्तर रुपए देना पड़ रहा है। लेकिन आप बैंक में हजार रुपए पिछले साल रखा होगा तो आज, आज आपको सिर्फ पचपन रुपए मिल रहा है उस पर। तो इसका मतलब आपका रिटर्न नेगेटिव हो गया है, रियल इंटरेस्ट रेट नेगेटिव हो गया है। तो इसमें क्या होता है कि फिर से सेविंग का कोई इंसेंटिव नहीं रहता, बचत का इंसेंटिव नहीं रहता, और इसमें एक इकोनॉमी में ये प्रॉब्लम होता है। तो इन्वेस्टमेंट और रिटर्न में जो इम्पैक्ट होता है, तो इसमें क्या करना पड़ेगा, जब महंगाई दर बढ़ेगा तो आरबीआई के पास में कोई उपाय नहीं है, धीरे धीरे उनको इंटरेस्ट रेट बढ़ाना पड़ेगा। ये कहा जा रहा है कि इस साल हो सकता है कि छह छह बार, मतलब अप्रैल से मार्च थर्टी फर्स्ट तक छह छह बार इंटरेस्ट रेट बढ़े, अगर ऐसी महंगाई दर चलता रहा।
इकोनॉमिस्ट ये कह रहे हैं। छह छह बार इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा तो जो लोग बचत करते हैं, सीनियर सिटीजन है, उनके लिए तो बहुत अच्छा है। लेकिन अगर अजय कोई छोटा सा घर खरीद के होम लोन लेना चाहते हैं तो उनके लिए प्रॉब्लम है है ना? या वो कोई अपना टू बाइक लेना चाहते हैं और उन्होंने फाइनेंसिंग तो उनके लिए प्रॉब्लम या कोई छोटा बिज़नेस कारोबार चालू कर रहा है जिसमें उसके पास पूरे पैसे नहीं है तो वो लोन लेता है बैंक से और वो सोचता है कि मुनाफा अगर मेरा दस प्रतिशत हुआ और मैं अगर छह, पाँच, छह परसेंट इंटरेस्ट दे भी दूँ तो चार, तीन, चार परसेंट तो मेरे, चार, पाँच परसेंट मेरे हाथ में रहेंगे। लेकिन इंटरेस्ट बढ़ गया तो क्या होगा, जो आपका मुनाफा का रेट है वो कम हो जाएगा। तो इसलिए इंटरेस्ट रेट ज़्यादा बढ़ जाए तो कहा जाता है, ये इकोनॉमिक्स टेक्स्ट बुक में कहा जाता है कि फिर लोग इन्वेस्ट नहीं करते हैं। खैर, इसका डायरेक्ट कोरिलेशन कभी भी ठीक से देखा नहीं गया है, लेकिन ये थियोरी में यही बात है। तो ये महंगाई का प्रॉब्लम है अजय।
तो थोड़ा सा इसको आय वाले मुद्दे पे ले जाते हैं। हम आय को देखें तो विश्व क्या कहते हैं कि विश्व आर्थिक असमानता की जो रिपोर्ट बताती है और भारत के बारे में कहा जाता है बहुत ही घनघोर आर्थिक असमानता वाला देश है।
देखिए, इसमें ये बहुत ही एक महत्वपूर्ण आपने सवाल पूछा कि जैसे अगर हम नाफिस का 2017-18 का जो कि नाबार्ड का फाइनेंशियल इंक्लूजन सर्वे है, तो हम देखेंगे कि 30 प्रतिशत लोग गाँव में जो है एग्रीकल्चरल फैमिली है या गाँव में काम करते हैं, नॉन एग्रीकल्चर फैमिली भी है, और ये घरेलू आमदनी है, एक बंदे का नहीं है, एक आदमी का नहीं है, वो जितना मुझे याद है ढाई हजार के आसपास महीने का, ठीक है। और याद रखिएगा कि इस लेवल पे जो सबसे गरीब लोग होते हैं ना, उनमें फैमिली साइज ज्यादा बड़ा होता है, तो छह साढ़े छह का फैमिली साइज वहां पर होता है। और जितने अमीर हो जाते हैं वो क्या होता है, दो मियाँ बीवी एक बच्चा, तो वो तीन है फैमिली साइज। एवरेज आकर ये साढ़े चार, फोर पॉइंट थ्री के आसपास फैमिली साइज बढ़ता है, लेकिन गरीबों में फैमिली साइज ज्यादा है। तो अगर ढाई हजार रुपए आप सोचिए, अगर 6.2 एवरेज फैमिली साइज है तो चार सौ रुपए प्रति महीने खर्च करने के लिए उनके हाथ में है पर पर्सन। हाँ, इसका मतलब दिन में तेरह रुपए, उसमें क्या होने वाला। लेकिन एक चीज याद रखिएगा कि आ, जो मोदी सरकार है उनका पॉलिटिकल जो एक तरीके इलेक्टोरल स्ट्रेटजी है, जो आप कह सकते हैं चुनावी स्ट्रेटजी है, जो सबसे गरीब तबका है उनके हाथ में सस्ते में खाना पहुंचाना, ठीक है, राशन पहुंचाना। सबसे गरीब जो है उनके लिए खाने का जो खाद्य पर खर्चा है वो सबसे ज्यादा होता है। अगर उसका एक पार्ट सरकार ले ले, चाहे वो थोड़ा सा दाल देकर, चीनी, आटा, गेहूं, इसका एक पार्ट अगर सरकार ले ले तो उनके ऊपर महंगाई का इतना इम्पैक्ट होने का चांस कम होता है जितना मिड जो थर्टी परसेंटाइल से लेकर सत्तर परसेंटाइल के अंदर है, जो कि आप अगर देखेंगे आधे जो हमारे देश के फैमिली है उनका इनकम 20 से, मुझे लगता है 20 से तीस हजार के आसपास फैमिली इनकम है, ठीक है, तो आ, महीने का, उन पर इम्पैक्ट बहुत ज्यादा, क्योंकि ये लोग इनके इनको आसानी से राशन भी नहीं मिलता है, कोई सब्सिडी भी नहीं मिलता है इनको, और ये सब्सिडी वाला खाना खाना भी नहीं चाहते क्योंकि उसमें चावल अच्छा नहीं मिलता होगा, गेहूँ थोड़ा सा गंदा मिलता होगा। तो ये इनका एस्पिरेशन ऊपर के तबके को देखकर है, इन पर सबसे ज्यादा असर महंगाई का है, क्योंकि जब महंगाई बढ़ता है याद रखिएगा किसी की आय भी बढ़ती है, जो सबसे अमीर है उनकी आय बढ़ती रहती है, जो कॉर्पोरेट है वो महंगाई जितना भी उनके हाथ में महंगाई, अगर उनका खर्चा बढ़ रहा है तो वो पास ऑन कर देते, हाँ, वो पास ऑन कर देते कंज्यूमर को, तो कंज्यूमर पे करता है और कॉर्पोरेट जो है उसका प्रॉफिट मोरलेस सेम ही रहता है, तो उनके हाथ में पैसा उतना का उतना ही रह जाता है।
बिल्कुल।
तो सबसे ज्यादा असर मिडिल के जो लोग हैं, जो अमीर बिल्कुल भी नहीं, किसी और देश में उनको गरीब ही कहा जाएगा खैर, लेकिन हमारे देश में हमने इनको मिडिल क्लास का दर्जा दे रखा है, तो उन पर बहुत बुरा असर।
अब सवाल ये आता है कि महंगाई के क्या कारण केवल कच्चे तेल में महंगाई को लेकर बहुत लोग कहते हैं कि केवल यही कारण है, लेकिन अभी आपने सोमेश झा की रिपोर्ट जो रिपोर्टर्स कलेक्टिव की आई थी उसमें बताया गया था कि इस तरह से आरबीआई की स्वायत्तता को कमजोर कर दिया गया है। तो इस कच्चे तेल की बात तो एक हद तक सही है, लेकिन क्या और भी सारे फैक्टर हैं कि उसकी वजह से हम देखते हैं कि भारतीय अर्थव्यवस्था में महंगाई है, महंगाई है, ऐसी खबरें बार-बार आती रहती हैं।
देखिए, एक बड़ा कारण जो है वो है कि अगर आप इस वक्त देखें कि जो कोविड नाइनटीन के चलते डिसरप्शन हुआ है, सप्लाई का सारा डिसरप्शन हुआ है, सिर्फ कच्चे तेल का नहीं, कच्चे तेल की महंगाई तो ये जो russia-ukraine के में युद्ध जो छिड़ा है उसके बाद ज्यादा बढ़ा है, लेकिन कोविड नाइनटीन के डिसरप्शन से बहुत सारे चीजें मिलना बहुत मुश्किल हो गई, तो उन चीजें के महंगाई बढ़ा है, शॉर्टेज हुआ है, तो उन चीजों के दाम भी बढ़े हैं। लेकिन एक चीज जो हम देखते नहीं है वो ये है कि अगर हम कुल दुनिया का wheat export देखें, गेहूं का एक्सपोर्ट देखें, तो एक चौथाई रशिया और यूक्रेन से आता है। ये दो देश दुनिया का एक चौथाई wheat export करते हैं, गेहूं एक्सपोर्ट करते हैं। बड़े-बड़े देश हैं जो बहुत ज्यादा इंपोर्ट पे डिपेंड करते हैं। आपने देखा होगा और हमारे दर्शक भी शायद जानते होंगे कि इजिप्ट में बहुत सस्ते में रोटी दिया जाता है और वो जो सस्ता रोटी है उसके लिए जो सब्सिडी है तो उसके लिए इजिप्ट दुनिया का सबसे बड़ा वीट इंपोर्टर है। उसको इंपोर्ट करना पड़ता है क्योंकि उन्होंने फ़ूड सिक्योरिटी नहीं की। वो सोचते थे कि इंपोर्ट कर लेंगे, उससे हो जाएगा। अब जो ये रशिया और यूक्रेन ने एक्सपोर्ट बैन कर दिया है तो आप सोचिए इजिप्ट पे क्या हाल है। हमारे देश में जितना मुझे याद है 2020-21 में राइस एक्सपोर्ट बहुत ज़्यादा बढ़ा है। कुल एग्रीकल्चरल एक्सपोर्ट शायद तीन लाख करोड़ का है हमारे देश में 2021-22 में जो हुआ है। तो जितना दुनिया में दाम बढ़े क्योंकि फ़ूड शॉर्टेज है तो उतना ज़्यादा आप अगर एक्सपोर्ट नहीं रोकेंगे, राइस एक्सपोर्ट नहीं रोकेंगे, wheat export नहीं रोकेंगे, तो लोकल मार्केट में भी दाम बढ़ेगा। क्योंकि जिन्होंने जो ग्रेन ट्रेड करते हैं, आरतिया है या जो भी है, बड़े कंपनियाँ हैं या थोड़े बड़े किसान हैं जो एक साथ मिलके आरतीय या उसके थ्रू एक्सपोर्ट मार्केट में ले जाते हैं, उनके लिए एक्सपोर्ट में फ़ायदा है तो वो यहाँ पे जो सेल होता है वो घट जाता है। एक तो ये है, लेकिन कच्चे तेल का बहुत ज़्यादा इंपैक्ट होता है क्योंकि आपको पता है कि कच्चे तेल के साथ साथ फर्टिलाइज़र प्राइस, ये सारे इनपुट के प्राइस भी बढ़ते हैं। डीजल एक बहुत बड़ा प्राइस है जो किसी किसान के लिए, क्योंकि वो पंप चलाते हैं, डीजल का पंप होता है, डीजल का दाम अगर बढ़े तो किसान के लिए उसका दाम भी बढ़ता है। फर्टिलाइज़र के दाम बहुत ज़्यादा बढ़े हैं और इन सब का इनपुट प्राइस बढ़ने से खाद्य के दाम बढ़े हैं। और एक और चीज़ है, आप जानते हैं कि अगर डीजल डीजल से हमारे देश में एक जगह से दूसरे जगह चीज़ें जाती है तो फ्रेट का जो कॉस्ट है वो भी डीजल से बढ़ता है। तो इन सब चीज़ों का दाम इफ़ेक्ट दाम पर है। लेकिन कभी-कभी ये भी होता है कि जब दाम बढ़ते तो क्या होता है कि लोग जो बड़े ट्रेडर हैं, बड़े व्यापारी है, जो अनाज के व्यापारी है, वो होल्ड कर लेते, वो रख लेते। उनको पता है, किसान को नहीं मिलता है, उनको पता है कि ये अगर दाम बढ़ रहा है तो रख लो, गोदाम का पैसा देना पड़ेगा आपको, बाद में मैं थोड़ा ज़्यादा में बेच दूँगा। तो ये सारा आप जानते हैं, जब भी दाम बढ़ते हैं तब और भी ज़्यादा बढ़ते रहते हैं, इसलिए सप्लाई के साथ हर वक्त इसका कोई कोरिलेशन नहीं रहता।
आप राजनीति पे भी बहुत बारीक नजर रखते हैं और समाज पर भी। क्या वजह है कि मांसाहार जैसे मुद्दे तो बन जाते हैं, उभर कर सामने आते हैं, लेकिन महंगाई जिससे आम जनता इतनी अधिक त्रस्त है, बेरोजगारी से इतनी अधिक त्रस्त है, वो सब उभर कर सामने नहीं आता?
ये देखिए, ये ऑर्गेनाइज्ड पॉलिटिक्स और मीडिया का रोल इसमें बहुत ज़्यादा है। आपको याद होगा दो नहीं आपको याद नहीं होगा, आप बहुत छोटे होंगे उस वक्त। 1998 में बीजेपी दिल्ली में इलेक्शन हार गई थी। उसको अनियन इलेक्शन कहा जाता है क्योंकि प्याज के दाम बहुत ज़्यादा बढ़ गए थे। सुषमा स्वराज चीफ मिनिस्टर बनने वाली थी लेकिन हार गई, शीला दीक्षित बन गई चीफ मिनिस्टर 1998 में, और वो अनियन प्राइसेस पे हुआ। लेकिन अनियन प्राइसेस पर आपको रो लोग दिखे, आप रोड पे जाएँगे तो आपको नहीं दिखेंगे प्रोटेस्टर, लेकिन टीवी पे आपको दिखे, न्यूज़पेपर में फ्रंट पेज पे आपको दिख गए, तो आपको लगा बाप रे ये तो बहुत बुरा हो रहा है। तो जब तक मीडिया चुप है, अगर आज मीडिया देख रही है कि महँगाई दर बहुत ज्यादा है, लेकिन प्राइम टाइम पे जो शो आता है, डिबेट शो आता है, उसमें आ जाए अगर कि क्या पाकिस्तान आ, पाकिस्तान भारत के लिए खतरा है, या क्या आजान के टाइम लाउड स्पीकर बंद होना चाहिए, तो जो असली मुद्दा है वो आपको कभी नहीं लगेगा कि अच्छा मैं जो सोच रहा हूं दूसरे भी वही सोच रहे हैं, क्योंकि आपके मन में भी होगा शायद हाँ अजान के टाइम लाउड स्पीकर बहुत ज्यादा चलता है, ये बंद होना चाहिए, हाँ मैं तो नवरात्रा में व्रत रखता हूँ, ये मीट का दुकान क्यों खुला है, हाँ तो आपको लगेगा सभी ये सोच रहे हैं क्योंकि प्राइम टाइम में लोग चिल्ला रहे हैं और एंकर दस बॉक्स में बैठ के लोग चिल्ला रहे हैं, आपको लगेगा यही मुद्दा है, इसी पे मेरा दिमाग में और इसी पे मैं व्हाट्सएप पे भी लिखूंगा, या मैं कहीं पे चाय पी रहा हूं तो उसी पे बात करूंगा, कोई पार्टी में जाऊंगा तो मैं किसी और एक्सपर्ट के इस चीज पे बात चुरा कर अपना बन के बताऊंगा। अगर मीडिया महंगाई, बेरोजगारी, इन चीजों को सबसे ऊपर रखती, जैसे 2013 से होता, 12-13 से होता रहा है। आपको याद होगा कि जब 2000 यूपीए सरकार के टाइम मैं अभी तब एडिटर के तौर पे न्यूज चैनल चलाता था और हर रोज हमारे सामने पेट्रोल प्राइस के बारे में हर रोज हम बात करते थे, हर रोज उस पर बातें होती थी। जब महंगाई बढ़ रही थी तो बातें होती थी, बेरोजगारी ज्यादा थी तो बातें होती थी, है ना। आज वो प्राइम टाइम पे आपको कहीं नहीं दिखेगा, दिखेगा अभी तो कहा जाएगा कि इंडिया में सबसे अच्छा है, बाकी देश देखिए कितना बुरा है, आप खुश रहिए कि आप इंडिया में। तो जब तक ये चीजें मीडिया नहीं हैंडल करेगी, आप कह सकते हैं कि मैं मीडिया को बहुत ज्यादा तवज्जो देता हूं, हाँ बिल्कुल, क्योंकि हम एक मीडिया सोसाइटी में रहते हैं, मीडियाटिक सोसाइटी में रहते हैं, जहाँ पे social media, main stream media, हर एक चीज से हमारा दिमाग, हम जो सोचते हैं वो उसी चीजों में हम सोचते हैं, उसी कॉन्सेप्ट को लेकर सोचते हैं जो कॉन्सेप्ट हमको पकड़ा दिया जाता है। इसलिए महंगाई जो है, जब तक मीडिया, जब तक सोशल मीडिया, जब तक पॉलिटिकल वॉइस, एक्टिव वॉइस इसको सामने नहीं लिया लाया जाएगा, तब तक के कैसे बनेगा। आप घर पे बैठे सोचिए बहुत ज्यादा महंगाई हो गई है, लेकिन आप किसी से बात करेंगे यार महंगाई बहुत ज्यादा है, अरे बोले अरे वो तो छोड़, पता है वहां पे मीट का दुकान खुला हुआ है, है ना। तो बोला हाँ हाँ ये तो बहुत बुरा हुआ, मीट का दुकान बंद होना चाहिए।
एक बहुत बात कही कि हम मीडियाटिक सोसाइटी में हैं, संचार और संवाद के सोसाइटी में हैं, और वहां पर अगर सही सवाल नहीं पूछे जाएंगे तो सही मुद्दे खड़े नहीं हो पाएंगे। अगर आपको हमारी बातें ठीक लगती हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे फेसबुक पेज को लाइक कीजिए, हमारे ट्विटर को लाइक कीजिए, हमारे वेबसाइट को पढ़ते रहिए। शुक्रिया, आप देखते रहिए NewsClick.